नमस्कार दोस्ता एक बार फिस से आपका बाब्यों स्वागत है गौर्वेंट इंपलाज जैल फैर की नई और फ्रेश वीडियो में केंद्री वितमंद्री निरम्रा सिदार्माने सनिवार को मोधी सरकार 2.0 के दूसरे बजट को पेस किया अर्थ विवस्ता के मोर्चे पर चुनोतियों का सामना कर रही मोधी सरकार के इस बजट में क्या खास है देखते हैं इस वीडियो के माज़न से फिट इंडिया मूवमेंट को बड़ावा देने के लिए सरकार का बड़ा एक्सन ले रही है आयुसमान बारत योजना में अस्पतालों की संक्या बढ़ाई जाएगी ताकि T2, T3 सेहरों में मदद पहुँचाई जाएगी इसके लिए PPP मॉडल की मदद ली जाएगी जिसमें दो फेज में अस्पतालों को जोड़ा जाएगा केंदर सरकार के ओसे जलाये जा रहे इंदर तुनोस मिसन का विस्तार किया जाएगा मेडिकल डिवाइस पर जो भी टेक्स मिलता है उसका इस्तमाल कर मेडिकल सुविदाओं को बढ़ावा देने के लिए किया जाएगा टीबी के खिलाब देश में अभ्यान सुरू किया जाएगा टीबी हारेगा देश जीतेगा सरकार के ओर से देश को 2025 तक टीबी मुप्त करने का कोशिस की जाएगा परदानमत्री जन औस्दी योजना के तैद सेंटरस की संग्या बढ़ाया जाएगा स्वास्ते योजनाओं के लिए लगबाग 70,000 क्रोर रुपे का ऐलान किया गया है किसानों के अनुसार एक जिले में एक प्रोजेक्ट को फोकस किया जाएगा जेवी खेती के जरीए ऑनलाइन मार्केट को बढ़ावा दिया जाएगा किसान क्रेडिट कार योजना को 2021 के लिए बढ़ाया जाएगा दूद के प्रोडक्शन को दुगुना करने के लिए सरकार के ओर से योजना चलाए जाएगी मानरेगा के अंदर चारागा को जोड़ दिया जाएगा ब्लू एकॉनोमी के जरिये मचली पलन को बढ़ावा दिया जाएगा फिस प्रोसेसिंग को बढ़ावा दिया जाएगा किसानों को दी जाने वाली मदद क्यों दीन देल योजना के तहट बढ़ाया जाएगा फर्टी लाइजर का बैलेंस इस्तमाल करना ताकि किसानों को फसल में फर्टी लाइजर के इस्तमाल की जानकारी को बढ़ाया जा सके वहीं महिला किसानों के लिए दन लक्समी योजना का एलान किया है जिसके तहट 20 से जुड़ी योजनाओं में महिलाओं को मुख्य रूप से जोड़ा जाएगा क्रिसी उटान योजनाओं को सुरू किया जाएगा इंटरनेशनल नेशनल रूट पर इस योजनाओं को सुरू कर दिया जाएगा दूद मचली माज समेथ खराब होने वाली योजनाओं के लिए रेल भी चलाई जाएगी अपने बज़ट बासन में निर्मला सितरम ने एलान किया है कि इंवेस्टमेंट क्लियरेंस सेल का गठन जिसके जरीए इंवेस्टमेंट करने वालों को मदद दी जाएगी इलेक्टरोनिक मैनुफेस्टरिंग इंडेश्टरिस के लिए सरकार के और नए स्कीम का एलान किया गया है जिसमें मॉबाइल इलेक्टरोनिक मैनुफेक्चर को बढ़ावा दिया जाएगा हर जिल्ले में एक्सपर्ट हब बनाने के लिए योजना चलाई जाएगी इसके अलावा निर्विक योजना के तहट लोगों को लोन दिया जाएगा अगले 5 साल में 100 लाग क्रोड रुपे का निवेस करने का टार्गेट है अब ओनलाइन डिग्री लेवल प्रोग्राम चलाए जाएगे जल्दी सरकार की और से नई सेक्स अनित्ती का एलान किया जाएगा जिल्ला अस्पताला में अब मेडिकल कॉलेज बनाने की योजना भी बनाई जाएगी लोकल बॉडी में काम करने के लिए युवा इंजिनियर्स को इंटरसिप की सुविदा दी जाएगी उच्छ सेक्सा को बैतर बनाने के लिए सरकार काम करनी है दुनिया के चात्रों को बारत में पटने के लिए सुविदा दी जाएगी बारत के चात्रों को भी एसिया अफ्रीका के देशों में बेजा जाएगा राश्टे पुलिस विश्व विद्दाले राश्टे नियाएक विज्ञान विश्व विद्दाले बनाने का प्रस्ताव रखा गया है हाइवे को मोनिटाइज किया जाएगा देश में 24 तक 100 नए हवाई एडे बनाया जाएगे 24,000 किलोमेटर ट्रेन को इलेक्ट्रोनिक बनाया जाएगा ट्रेन तेज़ेश ट्रेन की संक्या को बढ़ाया जाएगा जो टूरिजम डेस्टिनेशन तक जाएगी मुंबई एमदबा के बिजबलर ट्रेन के काम में तेज़े आएगी जल विकास मार को बढ़ावा दिया जाएगा इस मार को असम तक बढ़ाने की योजना है ट्रांसपोर्ट में 1.70 लाग क्रोड रुपे का इन्वेस्ट किया जाएगा एक लाग ग्राम बन जायतों को इस साल ऑप्टिकल करी दी जाएगी 6 लाग से अधिक अंगनवारी कार्यकरताओं को स्मार्टफॉन दिया जाएगा महिलाओं की साधी की उम्र बढ़ाई गई थी अब हमारी सरकार लड़कियों के मां बनने की उम्र को लेकर भी चर्चाय हो रही है एक टास्क फॉर्स का गठन किया जाएगा जो 6 मेने में इस रिपोर्ट पर अपनी रिपोर्ट त्यार करेगी वित मंतरी निर्मला सितरमन ने अपने बजट पासन में एलान किया है कि 883 दरुवर के लिए 3000 क्रोड रुपे का पैकेज दिया जाएगा बड़े सेरों में स्वच हवा के लिए 4400 क्रोड रुपे का एलान किया गया है एक अच्छे देश को चलाने के लिए जिन बिंदों का जिकर जरूरी है मोधी सरकार ने उन सभी को पूरा किया है वीत मंतरी ने कहा कि देश में सुरक्सा का मुद्दा सबसे बड़ा एहम मुद्दा है पिये मोधी की अगुवाई में हमारी सरकार बश्टा चर मुक्त रही है अपने बासन में टेक्स पेर्स के लिए वीत मंतरी ने कहा कि देश में टेक्स के नाम पर अगुहाई बरदास नहीं की जाएगी टेक्स पेर्स के लिए सरकार ने बड़े कदम उठाए हैं कमपनी अधिनियम में संसोधन किया है नॉन गैजट पोस्ट के रहत करोड़ों किसानों को फाइदा पहुचाए गया है सरकार का लक्स ह् से किसानों की आए को दुगना करना है किसानों की मार्केट को खोलने की जरूरत है ताकि उनकी आए को बढ़ाया जा सके किसानों के लिए बड़ा एलान करते हो निर्मला सितरम ने काया कि हमारी सरकार किसानों के लिए 16 सुत्रिय फर्मूलिका एलान करती हैं इसमें किसानों को फायदा पहुचाया जाएगा Modern Agriculture Land Act को रज्जो सरकारों द्वारा लगू कराया जाएगा 100 जिल्लों में पानी की विवस्ता के लिए बड़ी योजना चलाए जाएगी ताकि किसानों को पानी की दिकत ना आए PM कुसम स्कीम के जरीए किसानों को पंप को सोलर पंप से जोड़ा जाएगा जिसमें 20 लाग किसानों को योजना से जोड़ा जाएगा इसके अलावा 15 लाख किसानों के ग्रीड पम को भी सोलर से जोड़ा जाएगा वित मंत्री ने लद्दा के लिए किया 5,958 करोड रुपे का एलान 2022 में बारत G20 सम्मेलन का आयोजन करेगा इसके लिए सरकार की और से 100 करोड रुपे दिये जाएंगे सरकार की और से लद्दा के लिए 5,958 करोड रुपे के बजर का एलान किया गया है